टेश का दोस्तों मैं आज इत्या आप लोगों का सोगत करता हूं एक वीडियो के अंधर गाइस इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं किया कारंस के बारे में यह अगर भर्ड करता है और अरुटर करते हैं हैं कि यह बैस से pierwszy से कि यह आपको डियारल मिलती है तॉफ वेरेंट में बच इस वेरेंट में यह नहीं मिलती है इसके अंदर यह सिरस प्लास्टिक दी गई है एक तरह कि वाइट तॉप कलर के रिफ्लेक्टर भे आप इसको बोल सकते हैं नीचे की तरफ आप देख सकते हैं आपको हैलोजन इंड से लेंप मिलने वाले है ये प्याणोफ फिनीश के सित्यमाल किये गए गए आक्रोस दावेयंट से में कि इसकी बात करते है ये देख से यहां प मिलता है टॉप वे अंदर जैसे लिखिरी ऐ लगश्या इसके अंदर आपको सिल्वर मिलता है नीचे के आपको तरफ फ्रंट पाकिंग सेंसर्स के अंदर मिल जाता है अब ओस्दे वेरिंट सेम है मलब बेसमोडल से लेकर टॉप मोडल तक आपको मिलने वाले हैं यह आप देख सकते हैं चार इसके अंदर सेंसर मिलेंगे और बात कर किसीटी आपको 16 इंच चीमी मिलते हैं जो कि किया की बैजिंग मिल जाती है पीच में प्रस्टीज प्लस से आपको इसके अंदर अलॉई विल मिलने स्टार्ट हो जाता हैं बट अवट प्रस्टीज वे अदर आपको यह मिलता है और टार प्रफाइल के बात करते हैं 205 65 आर-स वह इसके अंदर आपको टार पकाइल मिलने वाली है इंडिकेटर्स आपको और आरवम पर मिल जाएंगे इंडिकेटर्स गहिए फ्रंट में आपको देख सकते हैं जो एपिलर है वो प्यानो फिरिच के तरफ आपको black portion मिल जाता है और यह देख सकते हैं complete side look car का ग्राउंड क्लेम्स की बात करते हैं तो इसके अंदर आपको 195 की ग्राउंड क्लेम्स मिलने वाली है और बात करते हैं यह देख सकते हैं आपको जो इसके अंदर मिलने वाला है से अंदर आपको 45 लिटर का मिलेगा और यह देख सकते हैं कुछ complete लुक बैक से बैक में बात करते हैं तो शार्क फिनेंटन आपको मिल जाता है हाई माउंटेंस टॉप लैम यहाँ पे वाइपर वॉशर डिफॉगर नहीं मिलेगा किया की बैजिंग मिल जाती है और यह देख सकते हैं टेल लेम कुछ इस तरह रहने वाली है एलीडी है और यह इसको पार्किंग सेंसर और बूट स्पेस कुछ इसतर आपको मिलने वाला है दो सोला लीटर का बूट स्पेस मिलेगा इसके अंदर और यह जो सीट्स हैं यह 50-50 स्क्लिट हैं बीच वाली बात करते हैं 60-40 स्क्लिट आती है और यह बीच में हैंड्रेस्ट बन जाता है और आप देखी सकते हैं इसके अंदर स्पेस की बात करता हूं तो गई इस बहुत अच्छा मिल जाता है इसके अंदर आप इन सेवन सीटर के हिसाफ से काफे अच्छे स्पेस मिलता है चारजिंग पॉइंट्स मिल जाते हैं दोनों तरफ थर्ड रो में भी आगे भी मिलते हैं और यह तैप सी चारजिंग पोर्ट सिसके अंदर मिलने वाले लगेजलैंप बीत के अंदर मिल जाता है यह 216 मैंने जैसे की बताया था यह दोनों को अपकर के अब गजो इनको मैं डाउन कर देता हूं तो यह अगर को कर देता हूं तो यह आयेगा इसके अंदर 1164 इसके अ मिलने वाला है इसके अंदर और हां एक चीज़ बता देता हूंगा इसके अंदर आपको अक्रॉस दवेडिन सेफटी से मिलती है सिक्सेर बैग मिलेंगे बेस में भी जो की काफ अच्छा काम किया है कि आने इस बार और चारो टायर में डिस्क ब्रेक इसके अंदर मिल जाते है हिल असेस्टेर वी एसम आपको सारे मलब सारे फंक्शन मिल जाते हैं इसके अंदर करने के लिए यहाँ पर और हुड ओपन करने के लिए यहाँ पर आपको मिल जाता है यह यह दे सकते हैं आपको 1.4 लिटर का टर्बो चार्ज इंजिन मिलता है जो की सेम सेल टॉस में भी मिलता है और जो पावर प्रेड्यूस करता है 140 पीस की पावर प्रेड्यूस करेगा और 242 निट्रमीटर का टॉक प्रेड्यूस करता है हुड इंसुलिटर इसके अंदर नही करता है कि बात कर लेते हैं ड्राइबर साइड डोर की तो पैटर्न सेम रहेगा यहां पर हाट प्लास्टिक का यूज़ किया गया है और यह देख सकते हैं आपको एलेक्टिकल अड्जस्टेबल मिल जाते हैं फॉल्डिबल नहीं आते इसके अंदर लॉक और चारो पाउर वि बॉटल होल्डर कुछ इस तरह मिलने वाले हैंक डोर मिल जाते हैं इसके इंदर आपको सिक्स स्पीकर मिलेंगे क्डाइबस त्त हैट आटे अब जाती है आपको इसके अंदर और फीट सेट देख सकते हैं यह रहेगी और कुछ पैटर्न ऐसा रहने वाला है वाइट स्टी कुछ इस तरह नेbenद कि भी एक हैं नहीं तरह रहा हैं तो क्याइब सब्सक्राइप A सब्सक् apparent music को बाद कि वह सब्सक्राइब चारे सब्सक्राइब अब सबस्क्राइब यह विद गड démocrate देख सकते हैं यहां पर यह एमाइड कंट्रोल आफ खाल से लिए लीए और ट्रेक्शन कंट्रोल को ओफ ओन करने के लिए मिल जाते हैं यह एक चीज बहुत अच्छी दिये कि यह ने इस बार की यह देख सकते हो जैसे कि यह पूरा जो मीटर है कीज लगाके कीज की बात करते हैं तो दो की मिलेंगी इसके अंदर आपको कुछ इस तरह से और कीज मनलब देख सकते हैं लॉक अनलॉक और बूट लॉक मिल जाता है इसके अंदर फिलिप की मिलती है और कॉस्ट कटिंग बिल्कुल नहीं किया क्योंकि बहुत से और यह देख सकते हैं आपको मीटर कुछ इस तरह मिल जाता है यहां से आप कंट्रोल कर सकते हैं इसको यह देख सकते हैं इसके अंदर ट्रिप A, ट्रिप B यह इंफोर्मेशन मिल जाती है यह देख से ड्राइवर से असिस्ट लाइट बगएरा डोर बगएरा यह सब आपको इसके अंदर मिल जाता है टीपी एमस हाइलाइन टायर प्रेशर मोनिटरिंग सिस्टम इसके अंदर आपको बेस्टू टॉप मिलता है जो की बहुत अच् यहां पर यह हाड प्लास्टिक का इस्तमाल किया गया है और यह देख सकते है एट इंचिस की आपको इसके अंदर इंफोर्टेंट सिस्टम मिल जाता है इससे ऊपर वाले में भी आपको एट मिलेगा लग्जिरो लग्जिर प्लेस में आपको 10.25 इंचिस का मिलने वाला है और इक चीज इसमें बहुत बढ़िया की है कि यहने इस बार की बस साइज छोटा है बट पैटरन मलब असेंबली बिल्कुल से में तो जादा फरक नहीं आइसी कंट्रोल देए अनूल मिलने वाले हैं यहां से फैन की स्पीड कर सकते हैं और यह आप जानते ही एसी ऑन ओफ यह आपका हॉट अप्छ य घरक्षिन के लिए डिरेक्षिन के लिए निचे की तरफ पारकिंग सेंश आप ऑन उफ कर सकते हैं यह साइस सिरफ कंसोल यहां पर आपको दो कपोल्ट मिल जाते हैं एक चोटा एक बड़ा दूनों मिल जाते हैं यहां पर इसको खटा बीसकते हैं और यहां पर काफी वाला है बात करते हैं यह ग्लोबॉक्स की तो आपको कुछ इस तरह मिलने वाला इस पे काफी ठीक ठाक स्पेस के अंदर मिल जाता है का फोल्डर के अंदर मिल जाता है आपको यहां पर और यह काफी अच्छा मुझे डिजाइन लगा किया की तरफ से इंटीरियर में कि एसी वेंट्स को भी बिल्कुल मर्ज कर दिया है डैश बोर्ड के अंदर तो यह मुझे पर्सनली काफी अच्छा लगा और यहां की बात करते हैं तो यहां पर आपको कुछ कॉइंज वगारा रखने के लिए स्पेस मिल जाता है अब बात कर लेते हैं सेकंड रो की आईए गाइस तो पैसेंजर साइड विंडो में आप देख सकते हूं यह कुछ स्पीकर आपको मिल जाता है यह पैटर्न आपको मिल जाता है इसके अंदर आपको बोटन ओल्डर मिल जाएगा अमरेरा होल्डर इसके अंदर नहीं मिलेगा यह वाली सीट जो देख सकते हैं 60-40 स्प्लीट में आती हो तो 60 परसेंट आपको यहां से मैनुल करनी होती है डाउन और य अक्रॉस देवेरिंट सेम रहने वाली है तो काफी अच्छा फीचर है आपको मलब यहां से अराम से जा सकते हैं और अराम से भार आ सकते हैं मलब इंग्रेस और एग्रेस में कोई दिक्कत नहीं होने वाली आपको तो यह आप देख सकते हैं इसकी एसी कंटोल और की बात करता है तो पीछे की तरफ आप दिख सकते हैं फैन कंट्रोल आपको मिल जाता है आपर अपने कोडिश carry अW WordPress जाता है एक फोन रखने का हेंड्रेस्ट भी बन जाता है और यह आपको दो कफोल्डर इसके अंदर आपको मिलने वाले हैं अब बात करते हैं एक चीज़ और में बता देता हूं गाइज आपको जैसे कि सभी के अंदर यह हैड्रेस्ट अद्जस्टेबल मिलने वाले हैं तीनों रों के अंदर आपको adjustable headrest इसके अंदर आपको मिलने वाले हैं और हाँ तीनों ही रो में आपको इस events मिलेंगे और तीनों ही रो में आपको lights मिलने वाली है cable lights की बात कर रहा हूं मैं आप देखी सकते हैं अपनी screen के उपर तो गाइस अब बात करते हैं थर्ड रो की तो देख सकते हो थर्ड रो के अंदर आपको अपोल्डर मिल जाता है इसके अंदर और यह देख सकते हो charging point मैंने दिखाया ही ता आपको प्लस दूसरी तरफ भी आपको same मिलने वाला है इसके अंदर आपको यह hook मिल जाते है समान वजा रहा है जब आप इनको तीनों सीट को फोल्ड करके समान रखोगे तो मलब आप मलब बांज सके उसे तो इसलिए चारो मलब चारो कोनों में इसके अंदर आपको hook मिलने वाले है और हाँ इसमें आपको AC vents के अंदर एक खासित मैं बता देता हूँ AC vents के अंदर यह diffuser आता है जैसे आपके face पे direct हवा आती है तो वो चीज़ आप avoid करना चाहते है तो इसको air को आप मलब फैला भी सकते हैं इसके अकॉर्डे तो गाइस यह थी एक video second base model की prestige variant की I hope आप लोगों को पसंद आई होगी अब बात कर लेते है main मुद्दे की main मुद्दे क्या होता है मैशा मारा pricing तो guys pricing आप अपने स्क्रीन पर देखे सकते हो यह actual cost है और हाँ जो भी यह लेना चाहता है गाड़ी जल्दी से book कर लेना क्योंकि अभी इसकी एक साल की waiting चली गई है 1.5 पेट्रोल इंजन के लिए खास कर 1.4 के लिए भी इतनी कोई waiting नहीं है और डीजल के लिए भी कोई इतनी waiting नहीं है तो इतीन इंजन के साथ मिलती है यह तो बाके आप देख सकते हैं I hope आप लोगों को काफी information मिल गई होगी मिलते हैं next video में till then tata bye bye take care